रनिंग से पहले वर्म अप क्यों इंपोर्टेंट है आपके लिए वो मैं आपको साइंटिफिक और सिंपल तरीके से बताऊंगा आप पूरा वीडियो ध्यान से देख लीजे तो नंबर वन पे हम रखते हैं जंपिंग जैक्स को जब आप जंपिंग जैक्स करते हैं तो आप आपके सारे जॉइंट्स प्रॉपर वर्क करते हैं और जब आप जंपिंग जैक्स करते हैं या फिर रनिंग करते हैं तो आपको इस बात का ध्यान रखना है आपको हमेशा ब्रीद इन करना है आपके नोस से और ब्रीद आउट हमेशा आपको माउस से ही करना है उसके बाद number two है cross hand blade for chest activation जब आप ये रनिंग करते हैं तो आपके chest muscle भी engage होते हैं जिसके वैसे आप fast running कर पाते हैं upper body बहुती ज़्यादा important है आपके fast running के लिए आपकी पूरी upper body work कर रही होती है आपके shoulder, आपके chest इसका बहुती आपको important ध्यान रखना पड़ता है पाया जाते हैं वो rotator cuff में पाया जाते हैं तो उसका आपको भूती ध्यान रखना होता है योगी running करते हैं आपके rotator cuff बहुती ज़्यादा work करते हैं उसके बाद आता है आपका number four toe touching जब आप toe touching करते हैं तो आपके जो back में अगर stiffness वगेरा होती है बहुत सारे लोग को ये problem होती है उनके back में stiffness होती है तो ये भी उन्हें करना चाहिए running से पहले number five stretch your legs अगर आप आपके leg को stretch करते हैं जब आप running करते हैं तो running करने के बाद जैसी आप forward भागते हैं तो आपके जो quadriceps होते हैं legs के muscles वो activate होते हैं की fitness को बनाए रखने के लिए तो friend आप इस बात का हमेशाद ध्यान रखें तो चलिए next हमारा point लेते हैं जब कई बार आपने दिखो आपके पेट में pain होता है running करते time तो इसलिए होता है कि आपका जो oblique है और core muscle वो आपके weak होते हैं उसके वैसे आपको यह problem होती है ज्यादा bloating के वैसे भी होती है तो आप यह cross running करेंगे उसके बाद में आप down जाएंगे उसके बाद में उसकी workout हो जाएगी number eight पे हमाँ लेता है cross elbow high knees जब आप cross elbow high knees करते हैं तो आपके core muscles होते हैं यह पूरे activate हो जाते हैं जब आप running करते हैं तो इससे बहुत ज़्यादा आपको help मिलती है fast running करने के लिए तो आप हमेशा workout मतलब running से पहले आपको हमेशा 25 minimum आपको यह wrap जरूर लगाने चाहिए number nine पे हमारा आता है hamstring movement आपके hamstring के अंदर तीन important muscles होते हैं बाइसे femoris, semi tendinosis and semi membranosis यह तीनों muscle बहुती ज़्यादा help करते हैं जब आप running करते हैं यह तीनों muscle engage होते हैं इनका strong होना और इनकी movement बहुत ही important है number 10 पे मैंने रखा है standing calf काफ को अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसे आप बिल्कुल ध्यान से सुनें जबी भी आप आगे की तरफ कदम बढ़ाते हैं आप fast दोडने की कोशिश करते हैं तो फिर उसके पीछे reason होता है हमारे gastrocnemius और soleus muscle का जो की होते हैं हमारे calf muscle आप अगर running से पहले अगर standing calf लगाते हैं तो वो भी activate हो जाएंगे आपको हमेशा standing calf जरूर करनी चाहिए चाहिए आप running करें या फिर ना करें आप gym करें या ना करें क्योंकि हमारे soleus muscle बहुत ही important होते हैं हमारे blood को pump करने के लिए नीचे से लेके heart की तरफ तो आप इस बात का बिल्कुल ध्यार रखें अभी तक मैंने आपको जो भी बताया यह सब मैंने अपने खुद के experience से आपको बताया है मैं professional gym trainer इस वीडियो को अगर आपको पसंद आई तो इसे लाइक कर दीजे आप पसंद ने आई तो इस वीडियो का आप डिसलाइक कर दीजे चैनल पर पहले बार तो सब्सक्राइब किये बिना आप न आ जाए विकोज चैनल पर आपको बहुत ही important important health related आपको टॉपिक पी वीडियो मिलते ही रहेंगी जब तक आप खुश रहें सलामत रहें जैहिंद वंदे मातरम